तो UP Board Compartmemt और इम्प्रूवमेंट परीक्षा के ऑनलाइन फॉर्म भरने की डेट जारी कर दी है UPMSP ने। ऑनलाइन आवेदन आप 17 मई 2023 से 7 जून 2023 तक कर सकेंगे और 10 जून 2023 तक ये आवेदन आपको अपने क्षेत्रीय कार्यालय में प्रेषित करना है। सबसे पहले आपको बता दे रहे हैं, क्योंकि बार-बार स्टूडेंट्स आप लोग पूछ रहे हैं कि कौन आवेदन कर सकता है, कौन इम्प्रूवमेंट भर सकता है, कौन कंपार्टमेंट भर सकता है। पूरा वीडियो देख लेना, सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे आपके। कौन-कौन कर सकता है आवेदन। सबसे पहले आप यहाँ देखेंगे हाई स्कूल के स्टूडेंट्स के लिए बात करते हैं तो हाई स्कूल के जो परीक्षार्थी हैं वो इम्प्रूवमेंट और कंपार्टमेंट दोनों के लिए आवेदन कर सकते हैं। देखो, इसमें भी एक रूल है कि अगर हाई स्कूल का कोई स्टूडेंट दो विषय में फेल है तो वो कंपार्टमेंट परीक्षा भरेगा, तो वो एक विषय में पास हो जाएगा कंपार्टमेंट के द्वारा और एक विषय में फेल रहेगा तब भी वो पास ही माना जाएगा। लेकिन अगर कोई परीक्षार्थी हाई स्कूल का टेंथ का एक सब्जेक्ट में फेल है, किसी एक विषय में अनुत्तीर्ण और कंपार्टमेंट के अंतर्गत दो विषय में अनुत्तीर्ण होने पर किसी एक विषय में आवेदन कर सकता है, कंपार्टमेंट भरेगा। अगर दो विषय में फेल है तो एक में कंपार्टमेंट भर देगा और एक में फेल रहेगा तो उससे वो पास ही माना जाएगा, लेकिन दो में कंपार्टमेंट नहीं भरा जाएगा। ये बात आप साफ ढंग से समझ लो हाई स्कूल वाले स्टूडेंट। लेकिन अगर कोई परीक्षार्थी, अगर कोई स्टूडेंट एक सब्जेक्ट में फेल है तो वो फिर इम्प्रूवमेंट का एग्ज़ाम भर सकता है। एक सब्जेक्ट में इम्प्रूवमेंट का एग्ज़ाम भरा जाएगा, एक से अधिक विषय में नहीं, एक विषय में चाहे तो वो इम्प्रूव करा सकता है। हालांकि पास वो माना जाएगा एक सब्जेक्ट में अगर फेल है, छः छः सब्जेक्ट्स में से एक में अगर वो फेल है तो उसे पास ही माना जाएगा, लेकिन वो चाहे तो Improvement Exam देकर अपने अंक सुधार कर सकता है, इम्प्रूवमेंट करा सकता है। दो में फेल है तो वो फिर कंपार्टमेंट का फॉर्म भरेगा, फिर वो इम्प्रूवमेंट का नहीं भरेगा। इंटरमीडिएट की बात की जाए तो इंटरमीडिएट में केवल कंपार्टमेंट के लिए आवेदन करना होगा, इम्प्रूवमेंट का यहाँ पर ऑप्शन नहीं है। इंटरमीडिएट परीक्षा में मानविकी, विज्ञान, वाणिज्य वर्ग में सम्मिलित परीक्षार्थी किसी एक विषय के लिए आवेदन कर पाएंगे। यानी कि आप साइंस से हों, आर्ट्स से हों या कॉमर्स से हों, किसी एक विषय में आप कंपार्टमेंट का फॉर्म भर पाएंगे। कृषि पार्ट वन, पार्ट टू के निर्धारित विषयों में से किसी एक प्रश्न पत्र और व्यावसायिक ट्रेड जो हैं, जो बच्चे व्यावसायिक ट्रेड पढ़ते हैं, उन उन जो व्यावसायिक ट्रेड के जो विषय हैं कि किसी एक प्रश्न पत्र में अगर परीक्षार्थी फेल है तो उसके लिए वो कंपार्टमेंट का फॉर्म भर सकता है। और जो आर्ट्स के हैं, साइंस के हैं और कॉमर्स के हैं, ठीक है, ये बच्चे एक सब्जेक्ट में, जैसे पांच सब्जेक्ट हैं इनके पास, अगर एक में फेल है और उनकी मार्कशीट पर लिख के आया फेल्ड और कंपार्टमेंट, तो वो कंपार्टमेंट का फॉर्म भरने के योग्य माना जाएगा।
बात की जाए जो हाई स्कूल का जो शुल्क है वो दो सौ छप्पन रुपये है, दो सौ छप्पन रुपये, और जो इंटरमीडिएट का शुल्क है वो तीन सौ छः रुपये निर्धारित किया गया है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसी इतने ही पैसों का चालान आपको बनवाना है अपने कोषागार में। जब आप बैंक से चालान बनवाएंगे, एसबीआई बैंक से चालान बनेगा, उसी तरह से जैसे कि स्क्रूटनी में बनवाया था आपने। जिन लोगों ने स्क्रूटनी कराई है कैसे चालान बनता है वो आपको बताया गया है, उस वीडियो में देख लेना। बस ये कंपार्टमेंट के लिए आपको चालान बनाना है और हाई स्कूल वाले इम्प्रूवमेंट अगर दें तो उसके लिए आपको चालान बनवाना पड़ेगा, उसका भी वीडियो मैं डिटेल में आपको बता दूंगा। यहाँ पर देखो आगे दिया हुआ है कि अधिक जानकारी के लिए सभी परीक्षार्थी बोर्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है U P M S P dot E D U dot in पर विजिट करते रहें। परीक्षार्थी परीक्षा शुल्क को कोषागार में, कोषागार मतलब बैंक में जाएंगे, चालान के माध्यम से जमा करेंगे, वहाँ पर पैसे देंगे, वो फॉर्म भरेंगे चालान वाला, वो जमा कर लेंगे पैसे, राष्ट्रीय कोषागार में जमा हो जाएगा और आपको मोहर लगाकर आपको रसीद मिल जाएगी बैंक से, उसी को चालान बोलते हैं। तत्पश्चात जो चालान, जो डॉक्यूमेंट आपको वहाँ पर दिया जाएगा बैंक से, उसकी मूल प्रति के साथ ऑनलाइन भरे गए आवेदन का प्रिंट आउट निकालकर, अब ये ऑनलाइन आवेदन आप कहाँ भरेंगे, UPMSP पर भरेंगे, ठीक है। जैसे स्क्रूटनी के फॉर्म भरे जाते हैं उसका वीडियो डिटेल है, वैसे ही आप कंपार्टमेंट का फॉर्म भी ऑनलाइन भरेंगे। और जब फॉर्म सबमिट कर देंगे तो उसकी जो प्रिंट आउट है उसको निकालकर रजिस्टर्ड डाक, डाक जो रजिस्टर्ड पोस्ट है, जैसे रजिस्ट्री बोलते हैं, उनचास रुपए की हो रही थी स्क्रूटनी के केस में, अब यहाँ पर देखना पड़ेगा उनचास रुपए की ही होती है रजिस्ट्री, जिसको रजिस्टर्ड डाक कहते हैं, रजिस्टर्ड पोस्ट। उसके माध्यम से आपको क्षेत्रीय कार्यालय में 10 जून तक जमा करना होगा। 10 जून लास्ट डेट है, 7 जून तक तो आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन 10 जून तक आप अपना जो रजिस्टर्ड डाक है, जो रजिस्ट्री है, जो पोस्ट करना है, वो 10 जून तक आप जमा कर पाएंगे अपने क्षेत्रीय कार्यालय में। क्षेत्रीय कार्यालय की लिस्ट भी वहीं पर दी है, अलग अलग ज़िलों के अलग अलग क्षेत्रीय कार्यालय होते हैं। यूपी बोर्ड के सचिव जी ने बताया कि परीक्षा की तिथि अलग से घोषित की जाएगी, यानी कंपार्टमेंट परीक्षा की जो डेट है उसके बारे में भी जानकारी यूपी बोर्ड दे देगा। अब यहाँ पर देखो ऑनलाइन फॉर्म की जो स्टार्ट डेट है वो 17 मई है, ऑनलाइन फॉर्म की जो लास्ट डेट है वो 7 जून है, और क्लास टेंथ का जो ऑनलाइन फीस शुल्क है वो दो सौ छप्पन रुपये पचास पैसे है, ठीक है। इतने पैसे का चालान आपको बनाना पड़ेगा, राष्ट्रीय कोषागार में जमा करना है। और जो इंटरमीडिएट का क्लास ट्वेल्थ की जो Compartment Exam की जो फीस है वो तीन सौ छः रुपये है, ये आपको बात ध्यान रखनी है। और 10 जून लास्ट डेट है, जब तक आपको उस 10 जून तक आपको अपना जो रजिस्टर्ड डाक है वो क्षेत्रीय कार्यालय में पहुंचाना है पोस्ट करके, पोस्ट के द्वारा, रजिस्टर्ड डाक के द्वारा। लास्ट डेट 10 जून है। और ऑनलाइन फॉर्म की जो लास्ट डेट है वो कितनी है, 7 जून है। स्टार्ट कब से होंगे, 17 मई 2023।
से होंगे। तो अब आप समझ गए होंगे कि इंटरमीडिएट वाले सिर्फ कंपार्टमेंट और टेंथ वाले कंपार्टमेंट देंगे। अगर दो सब्जेक्ट में फेल हैं तो एक में वो कंपार्टमेंट का भरेंगे, अगर एक में फेल हैं तो फिर फिर इंप्रूवमेंट का एग्जाम दे पाएंगे। दो सौ छप्पन रुपये पचास पैसे फीस है टेंथ की, और जो ट्वेल्थ की है वो तीन सौ कितने थी, तीन सौ छः रुपये थी फीस दोस्तों। कितनी थी फीस यहाँ पर, तीन सौ छः रुपये आपको फीस ट्वेल्थ की पे करनी होगी। अब चलते हैं नेक्स्ट इंफॉर्मेशन पर। जी हाँ, ये पेपर की कटिंग भी है डिटेल में, ये यहाँ पर भी वो सभी बातें बताई गई हैं। ये न्यूज़ मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा, वहाँ पर जाकर आप पढ़ लेना। वही प्रोसेस इसमें बताया गया है जो कि मैंने आपको बताया है। आप ध्यान से देखो कि यूपी बोर्ड के परीक्षार्थी इंप्रूवमेंट और कंपार्टमेंट सत्रह मई से आवेदन करेंगे, और वही आवेदन भर के उसकी प्रिंट आउट निकाल के पैसे जमा करना है बैंक में, वहाँ से चालान मिलेगा, उसको एक लिफाफे में बंद करके पोस्ट ऑफिस में जाएंगे, रजिस्टर्ड डाक द्वारा उसको क्षेत्रीय कार्यालय में पोस्ट करना है। अपना पता डालेंगे, क्षेत्रीय कार्यालय का पता डालेंगे, और दस जून से पहले पहले आपको वो पोस्ट कर देना है। वो वहाँ पर दस जून उसकी लास्ट डेट है। फीस दो सौ छप्पन रुपये पचास पैसे हाई स्कूल की, तीन सौ छः रुपये इंटरमीडिएट की। दस जून तक जमा करना होगा लास्ट डेट, जैसा कि मैंने बताया। यूपी बोर्ड के सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने बताया कि परीक्षा की तिथि बाद में घोषित की जाएगी। और यहाँ पर आप देखो कि हाई स्कूल के परीक्षार्थी इंप्रूवमेंट और कंपार्टमेंट के लिए आवेदन कर सकते हैं। इंप्रूवमेंट के अंतर्गत एक विषय में अनुत्तीर्ण, वही चीज़ जो मैंने आपको बताई थी, दो में अगर अनुत्तीर्ण है तो वो कंपार्टमेंट भरेगा, एक में अनुत्तीर्ण है तो वो फिर पास ही माना जाएगा वैसे तो, लेकिन वो चाहे तो इम्प्रूवमेंट का एग्जाम देकर पास हो सकता है। ट्वेल्थ में केवल एक ऑप्शन है आपका जो कि कंपार्टमेंट का है, और उनकी मार्कशीट पर भी कंपार्टमेंट लिखकर आया होगा, तो वो परीक्षार्थी सिर्फ और सिर्फ कंपार्टमेंट का एग्जाम भरेंगे। बहुत से स्टूडेंट पूछ रहे हैं कमेंट्स में कि भाई जो दो सब्जेक्ट में फेल हैं उनका क्या होगा, तो भाई उनको ऑप्शन नहीं मिलेगा कंपार्टमेंट का, क्योंकि ट्वेल्थ में कंपार्टमेंट उन्हीं को मिलेगी जो एक सब्जेक्ट में फेल थे, ठीक है। और उनके मार्कशीट पर लिखकर भी आया है failed and compartment, failed and E compartment, इस तरह से लिख के आया है, वो ही भर पाएंगे। दो विषय तीन विषय में जो ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट फेल हैं वो अगले साल अपने आप को मौका दें और अच्छे से मेहनत करें, एक बार एक और मौका अपने आप को दें और अच्छे से पास हो जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर उन्हें लगता है कि पेपर बहुत अच्छे गए थे और नंबर गलती से उनको जानबूझ के कम मिले हैं और उन्हें फेल किया गया है या गलती से फेल हो गए हैं, ठीक है, एब्सेंट आ गया है, तो वो फिर स्क्रूटनी भर दें। उन्नीस मई उसकी लास्ट डेट है, उन्नीस मई तक आप अपने स्क्रूटनी का फॉर्म भर सकते हैं। उसका पूरा डिटेल वीडियो, स्क्रूटनी कैसे करानी है वो डिटेल वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आ गया होगा सारी बातें। Thanks for watching and good luck for your compartment exam. Channel को सब्सक्राइब कर लो, सभी अपडेट्स मैं आपको बताऊंगा।